ए आप बताइए जल्दी से, ए बी एक दूसरे के क्या है? ए और बी एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? कौन बताएगा इसमें? आप खुद ही देख लो यार, ये मिरर है या नहीं है? ये तो बिल्कुल आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल है पक्का, क्योंकि सेम डायरेक्शन में है। ये क्या रहेगा? ये अपोजिट में चला गया, तो आधा आइडेंटिकल है आधा नहीं है, यानी ये वाला पार्ट तो मिरर नहीं है और ये मिरर कहलाएगा, ये मिरर नहीं कहलाएगा। तो ये क्या हो जाएगा? डायस्टीरियोमर्स। यहां देखिए इन दोनों में, इन दोनों में ये वाला पार्ट आइडेंटिकल रहेगा, ये दोनों मिरर हो जाएगा। तो ये भी एसी अपने आप में क्या होगा? एसी में, एसी नहीं देख रहा मैं तो अभी बीसी देख रहा हूं। बीसी के अंदर तो ये वाला तो आइडेंटिकल, ये वाला नॉन आइडेंटिकल, तो बीसी क्या हो जाएगा अपने आप में? डायस्टीरियोमर्स। और एसी पूरी तरह से अलग पड़ गया, पूरा घुमा दिया एक तरह से आपने। तो बताइए ये क्या कहलाएगा? एनेंशियोमर्स। लेकिन हमेशा एक बात ध्यान रखना, एनेंशियोमर्स और डायस्टीरियोमर्स चेक करने के पहले पीओएस देख लेना चाहिए। क्या इसमें पीओएस है? नहीं। क्या इसमें पीओएस है? नहीं। क्या इसमें पीओएस है? नहीं है। अगर आपकी पीओएस आ गई तो सभी खत्म हो जाएगा। ऑप्टिकली इनएक्टिव है तो फिर कहां किस बात का ये आ रही है बात समझ में? बोलो यस, क्लियर है कॉन्सेप्ट? तो ये आपके पास एक बहुत अच्छा फॉर्मेट है चेक करने का। तो अगली क्लास में मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, मैं तुम्हारे को पहले से शीट दे दूंगा।
ये चाह रहे हैं कि दो कंपाउंड दिए जाएं और उसमें बताया जाए कि ये एक दूसरे के क्या लगेंगे रिलेशंस, उस पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं। तो चलिए उसी को एक बार और आगे करते हुए टॉपिक को फिनिश करेंगे। तो हेडिंग एग्जांपल रहेगा हमारा, find the relations between following pair. Following pair following pair में हमें क्या रिलेशंस है, किस तरह से हमें देखना है वो हम कर रहे हैं। सबसे पहला first C H three C H three C H three C H three, क्या रिलेशन लग रहा है आपको? ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे बताएं? डायस्टीरियोमर्स या एनाइसोमर्स या डिफरेंट कंपाउंड्स? सोनाली, देखिए इसको पता लगाने का एक बहुत सही तरीका है, आंसर्स मेरा ही तरीका है वही करें। जब आप इसको बैक में करेंगे, पूरा रोटेट कर दिया, समझ में आ रहा है? तो कुल मिला के, क्योंकि इसका तभी पता लगेगा जब रोटेट हो रहा है इसको, तो ये डैश जो होना चाहिए था वो क्या होना चाहिए था? सॉलिड। ये डैश किस में कन्वर्ट होना चाहिए था? सॉलिड। ये इस तरह से होना चाहिए था आइडेंटिकल बनने के लिए, क्या होना चाहिए था? सॉलिड, पक्का। और ये क्या होना चाहिए था? डैश। समझ में आ रहा है? तो तब जाके ये एक दूसरे के क्या होते हैं? आइडेंटिकल। तब जाके ये क्या बनते हैं एक दूसरे के? आइडेंटिकल। अब इस तरफ देखिए, क्या ये एक दूसरे का अपोजिट है? हाँ या ना? हाँ। अपोजिट का मतलब मिरर हो गया। क्या ये एक दूसरे का अपोजिट है? हाँ। अगर दोनों ही पार्ट अपोजिट है तो क्या होता है? एनांशियोमर्स। और एक पार्ट अपोजिट होता है तो डायस्टेरोमर्स, और दोनों ही पार्ट सेम होते हैं तो आइडेंटिकल। तो इस हिसाब से मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये एक दूसरे के क्या है? एनांशियोमर्स, और ये इसका आइडेंटिकल है, तो इन दोनों में भी क्या रिलेशन होगा? एनांशियोमर्स।
तो ये आपका आंसर होगा एनेंशियोमर्स। कुछ समझ में आ रहा भी है अमन? मैं डायरेक्ट इसको इससे मैं रिलेट नहीं कर पा रहा था, तो मैंने पहले इसका आइडेंटिकल बनाया। समझ में आ रही है लैंग्वेज? आइडेंटिकल बनाया, और मुझे आइडेंटिकल बनाते वक्त इतना मालूम है कि अगर किसी मॉलिक्यूल को एक सौ अस्सी में घुमा दिया पूरा तो सॉलिड डैश में हो जाएगा, और ये जो डैश है उधर जाके किसमें चेंज हो जाएगा? सॉलिड में, और एक सौ अस्सी डिग्री रोटेशन पे कोई फर्क नहीं होता, ऐसा मैंने कहा है। ठीक है, तो आ गई लैंग्वेज समझ में। एक और एग्जाम्पल, चलिए अभी मैं आपसे इजी इजी कर लेता हूं। ये एक दूसरे का क्या है? बहुत जल्दी आंसर दिया, क्या आंसर आएगा? डायस्टेरोमर्स। कैसे पता लगाया? मुझे आदत है, एक मिनट मेरी बात सुन लो, मुझे आदत है सबसे पहले इसका आइडेंटिकल बनाने की, और आइडेंटिकल बनाने के लिए ये जो सॉलिड था ये डैश में हो जाएगा, और ये जो डैश था वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? सॉलिड में। तो अब इन दोनों को आपस में कंपेयर करते हैं, ये सॉलिड था ये किस में चेंज हो जाएगा? डैश में, और ये जो डैश था ये सॉलिड में। तो ये वाला पार्ट तो मुझे अपोजिट दिखाई दे रहा है और ये पार्ट मुझे सेम दिखाई दे रहा है, यानी आधा पार्ट आइडेंटिकल आधा पार्ट डाइस, तो अनआइडेंटिकल यानी कि नॉन आइडेंटिकल। तो यहां पर हमारे पास क्या हो जाएगा? ये इसका क्या होगा? डायस्टेरोमर्स। तो ये इसका भी क्या होगा? डायस्टेरोमर्स। अच्छे से क्लियर है कॉन्सेप्ट्स? तो आपकी अप्रोच क्या रहेगी, कुल मिला के अप्रोच क्या रहेगी, गुरु मंत्र आपकी क्या रहेगा? आपका गुरु मंत्र यही रहेगा कि अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे, जब भी कोई साइक्लिक कंपाउंड दिया हुआ है और आपसे उनमें रिलेशंस पूछा जा रहा है तो पहले उसका आइडेंटिकल बनाएं और उसके साथ कंपेयर करें। ये अप्रोच आपको लिखनी पड़ेगी। थर्ड नंबर का एग्जांपल, क्या आंसर होगा बेटा इसका? अमन, डायस्टीरियोमर्स। अमन इधर बोल रहा है डायस्टीरियोमर्स। कैसे बताया? इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, इसमें रोटेट करने की जरूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि दोनों एक ही जैसे डायरेक्शन में थे। Solid solid identical, solid dash non identical, यानी कि मिरर इमेज, खत्म बात। यानी आधा पार्ट तो आइडेंटिकल है और आधा पार्ट नॉन आइडेंटिकल है, तो डायस्टीरियोमर्स। फोर्थ, क्या लग रहा है ये एक दूसरे के क्या होंगे बेटा? इस जगह बनाते वक्त मैंने हमेशा ये बोला है कि इसका पहले रोटेट करके आप एक बार बना के देख लो, क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर क्या है इस तरफ के लिए ये राइट में, जबकि इसके लिए सी एस थ्री क्या है लेफ्ट में। तो पहले इसका आइडेंटिकल बना लो। आइडेंटिकल बनाने के लिए बहुत आसानी रहेगी आपको। ये जो सॉलिड है ये डैश हो जाएगा और ये जो डैश है ये इधर जाके क्या हो जाएगा सॉलिड। अब इन दोनों का कंपेयर करो, अपोजिट हो गया, और इन दोनों का कंपेयर करो, ये भी अपोजिट है। ध्यान से देखिएगा, ये डैश सॉलिड डैश में हो जाएगा और ये डैश सॉलिड में हो जाएगा। तो ये और ये एक दूसरे के क्या है, ये ये एक दूसरे के क्या है एनेंशियोमर्स, बिल्कुल अपोजिट चल रहा है। ये आप देखिए ये एक दूसरे के क्या है एनेंशियोमर्स। ये मिरर है या नहीं है? ये मिरर है या नहीं है? श्योर, लॉक कर दें। तो ये तो ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, तो ये एक दूसरे के जो रिलेशन होगा वही रिलेशन इन दोनों में होगा। तो ये क्या कहलाएंगे एक दूसरे के लिए? एनेंशियोमर्स।
तो आप में से जिसने डायस्टीरियोमर्स या कुछ और आंसर दिया था वो गलत था। सही आंसर किसमें नहीं दिया था इसका? बोलो यस। एक और तरीका है नेमिंग से द्वारा, आर एस नेमिंग, लेकिन वो बहुत लेंथी है। कितना जल्दी आंसर आ जाता है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे हम, सबका आंसर जल्दी जल्दी आएगा। मैं आपको बहुत प्रैक्टिस कराने वाला हूं इसकी, जब तक आप सबके आंसर सही नहीं आ जाते। फिफ्थ नंबर का क्या प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर? प्रॉब्लम ये कि यहां से तो हमारा काम चल रहा था, लेकिन ये वाला जो है ये इसमें राइट है जबकि यहां लेफ्ट है। तो पहले इसका एनेंशियोमर्स बना लो, ज्यादा अच्छा है, सॉरी आइडेंटिकल बना लो, जिसके अंदर ये चीज यहां दिखाई दी है। तो इसका आइडेंटिकल क्या होगा? इसका आइडेंटिकल हो जाएगा सी एस सी, ये हो जाएगा, ये सी एस सी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, इस तरह से सी एस सी हो जाएगा। अब ध्यान से देखो, ये वाला पार्ट अपोजिट हो गया, ये वाला पार्ट सेम हो गया, ये वाला पार्ट सेम हो गया, दो पार्ट सेम है, एक पार्ट अपोजिट है, यानी पार्शियल पार्ट जब भी सही होता है डायस्टीरियोमर्स। सही है, सबका आंसर यही आ रहा है। तो ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे बेटा? डायस्टीरियोमर्स। समझ में आ गई लैंग्वेज? हाँ, अगर इसमें ये वाला पार्ट इस तरफ ही होता, ये पार्ट इस तरफ ही होता, तो फिर तो अपन देख लेते सॉलिड सॉलिड डैश सॉलिड, तब भी डायस्टीरियोमर्स ही होता। आधा पार्ट सेम आधा पार्ट अलग होते ही डायस्टीरियोमर्स।
ये एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल है। ये एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल नहीं है, एनेंशियोमर्स भी नहीं है। सर बताएंगे, आप बताओ क्या है एक दूसरे के? ये है एक दूसरे के पोजीशन आइसोमर्स, स्ट्रक्चर आइसोमर्स है। पोजीशन चेंज हो गई ना, तो फर्स्ट प्रायोरिटी मैं आपको शुरू से पढ़ा रहा हूं, आज से नहीं बता रहा। फर्स्ट प्रायोरिटी होती है स्ट्रक्चर आइसोमर्स, उसके बाद आती है जी आई और उसके बाद आती है ओ आई। आ गई लैंग्वेज। जी आई में है नहीं, ये क्या है एक दूसरे के ओ आई, सॉरी स्ट्रक्चर आइसोमर। और स्ट्रक्चर में क्या है ये? पोजीशंस, क्योंकि मेन चेन वही है, सिर्फ पोजीशन चेंज हुआ है। आप देखो ये पोजीशन है तो फिर आप भूल जाओ कि एक दूसरे के एनाइसोमर्स है या डायस्टेरोमर्स है। नहीं आया तो माइनस मार्क्स लेने के लिए तैयार। तो ये एक दूसरे के हैं पोजीशन आइसोमर्स। दिमाग में क्यों नहीं आएगा? तुम्हें फर्स्ट रैंक चाहिए ना, तो लाना पड़ेगा। नहीं चाहिए क्या? चाहिए ना, तो पहले आप हमेशा स्ट्रक्चर पहले देखेंगे। मैं अचानक एनाइसोमर्स डायस्टेरोमर्स देते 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 ऐसा कुछ दूंगा ही, ये तो उम्मीद करो मेरे से आप। तो ये एक दूसरे के क्या है? पोजीशंस, पक्का। हाँ, इसका अगर आइडेंटिकल बनाना होता तो बहुत आसान है। आइडेंटिकल बनाना कितना सा आसान है। ये जो सॉलिड है ये डैश हो जाता, ये जो डैश है ये सॉलिड हो जाता, और ये जो सॉलिड है ये डैश हो जाता, ये इसका आइडेंटिकल होता। और अगर यहां पर सी एस सी और यहां सी टू एच फाइव होता होता तो तो ये solid solid dash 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 dash, तो ये एक दूसरे के क्या हो जाते हैं? आइडेंटिकल, तब ये आइडेंटिकल होते हैं। लेकिन मैं इतना इजी तो दूंगा नहीं। ओके, ये एक दूसरे के क्या है? लॉक कर दें, ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है। बिल्कुल सही आंसर दिया। क्यों? क्योंकि इसको अपन ने हंड्रेड परसेंट मतलब एक सौ अस्सी डिग्री पे रोटेट कर दिया। अगर इसको अपन ने एक सौ अस्सी डिग्री पे रोटेट किया तो ऑक्सीजन तो इधर आएगा ही आएगा, लेकिन साथ में कुछ और चेंजेस भी होंगे। जो सॉलिड है वो वेज में चेंज हो जाएंगे, वेज सॉलिड में चेंज हो जाएंगे। कोई समझ में आया? बच्चा जल्दीबाजी में सोचेगा कि यार, और ये एक दूसरे के क्या है, ये एक दूसरे के क्या है, डायस्टीरियोमर्स या एनांशियोमर्स? शुरू से पढ़ाऊं मैं तुम्हारे को? ये एक दूसरे के एनांशियोमर्स हैं यार, कर क्या रहे हो आप? एक ही तो कायरल है, सिंगल कायरल में डायस्टीरियोमर्स कब से पढ़ने लग गए आप? सिंगल कायरल है ना, तो ये रोटेट हो गया बस, एक पार्ट अपोजिट है, दूसरा पार्ट कायरल ही नहीं है पक्का। तो ये एक दूसरे के क्या है? एनांशियोमर्स, ये एक दूसरे के एनांशियोमर्स है। शुरू से पढ़ते हैं अपन वापस, है ना। सेवन नंबर का एग्जांपल, अब गलती मत करना, आइडेंटिकल, लॉक कर दें, आइडेंटिकल। क्या है ये एक दूसरे के?
स्ट्रक्चर आइसोमर्स है। अब स्ट्रक्चर में कौन सा है, क्यों? क्योंकि देख लीजिए ये इथर था, यहाँ वन वन पोजीशन पे था, अब ये वन और ये वन टू थ्री बहुत दूर है, साइक्लिक ईथर है, पोजीशन चेंज है। और साइक्लिक ईथर में अगर दोनों पोजीशन या कोई भी ईथर में पोजीशन चेंज होती है तो वो एक दूसरे के मेटामर्स कहलाते हैं। फिर ध्यान से सुनना, ये पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप है और पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप में एक दूसरे के अराउंड कोई भी चेंजेज होता है तो फिर वो पोजीशन नहीं कहला के हमारे लिए क्या हो जाता है, मेटामर्स। तो ये एक दूसरे के मेटामर्स है। किसी ने भी इसका आंसर सही नहीं दिया ढंग से, ये आंसर जाएगा मेटामर्स। देखो बस ये करने से सही हो जाए तो आंसर पूरा देना चाहिए था ना, इतना सा आंसर सफिशिएंट नहीं है तुमसे, ठीक है। Now coming on point, तो ये कुछ एक एग्जाम्पल है, ये एक दूसरे के क्या है, सलोनी लॉक कर दें पक्का, डाइस्टीरियोमर्स। ये एक दूसरे के क्या है, रुक जाओ, हाँ अब बताओ ये एक दूसरे के क्या है, वो तो डायस्टीरियोमर्स था, ये एक दूसरे के क्या है? एनेंशियोमर्स। लॉक कर दें। देखिए वैसे आपका आंसर सही है, लेकिन अगर पता लगाना हो तो इसको एक सौ अस्सी पे घुमा लो पूरा, इस तरह से घुमाओ कि ये वाली चीज उधर चल जाइए। पहले अपन कैसे घुमाते थे, पहले अपन साइकिल को ऐसे घुमा रहे थे, अब मॉलिक्यूल को भी ऐसे ही घुमा रहे हैं। तो जैसे ही मैं ये घुमाऊंगा, ये सी डबल ओ एच उधर आएगा, ये सी एच ओ इधर आएगा। मैं इसको फिशर में कन्वर्ट करके भी बना सकता हूं, लेंथी हो जाएगा। मेरे को जब आंसर दस सेकंड में मिल रहा हो तो मैं एक मिनट क्यों लगाऊं। जैसे ही मैंने इसको घुमाया, पूरी चीज सॉलिड वेज में, वेज सॉलिड में, बोलो यस और नो। तो ये ये वाला पार्ट सी एच थ्री इधर आ जाएगा, ये सॉलिड में चला जाएगा सी एच थ्री, ये वाला इस तरफ आएगा, ध्यान रखना, और सी डबल एच, और ये वाला पार्ट इस तरफ आएगा। सही है, आ रही है बात समझ में? तो अब ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, तो ये इसका मतलब ये एक दूसरे के क्या है, एनेंशियोमर्स है। आ, ऐसे ही करा था आपने भी, बोलो यस और नो। लिखें इसको बेटा, सी एच ओ के साथ वाला सी एच ओ ही तो सी एच थ्री होगा, ये वाला वो पूरा ऐसे घूमेगा, देखो ये वाला मैंने, अच्छा सी एच ओ के साथ वाला, ओके, ये यहां ले जाना था, ठीक है, ये यूं जाएगा और ये इस तरफ से जाएगा, एरो उल्टा हो गया, ये सी एच ओ के साथ वाला सी एच ओ ये पूरा घूम गया, ठीक है, okay, is that clear? Arrow उल्टा हो गया वो, अब सही है, हाँ या ना? फिशर में बताना बहुत आसान होता है, ये जितने भी एग्जाम्पल मैंने बताए ये सब बताना मुश्किल होता है, लेकिन समझने के बाद बताना बहुत आसान है। कितने कायरल है इसमें बेटा? दो।
आप समझ गए मेरी चालाकी, मैं ऑक्सीजन को उस तरफ ले जा चुका हूं। बता सकते हैं ये एक दूसरे के क्या है? लॉक कर दे हंड्रेड परसेंट। अगर मैं यहां पर सी टू एच फाइव और यहां सी एच थ्री लिख देता तो स्ट्रक्चर आइसोमर्स, फिर स्ट्रक्चर होता, और स्ट्रक्चर में भी मेरे पास कुछ, चलो करते हैं पहले तो ये तो एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल, हाँ या ना? लिख लिया आपने, ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? देखिए ये बात तो समझ में आ गई, ये स्ट्रक्चर आइसोमर्स है पक्का। स्ट्रक्चर आइसोमर्स में मैंने आपको जो ट्रेंड बताया था वो बताया था rectification of multiple choice problem. तो क्या ये रिंग चेन है? नहीं। रट्टा टी पे आता है, ट्यूटोमर्स है? नहीं। फंक्शनल है? नहीं। मेटामर्स है? नहीं। अब बचा पोजीशन एंड चेन। चेन पहले आता है, क्या चेन है देखना पड़ेगा। फंक्शन ग्रुप ये है, aldehyde L, one two three four, one two three four five, पांच कार्बन की चेन है, one two three four five इस तरफ जाएगा, आई यू पी ए सी name है। इसमें क्या जाएगा, one two three four five, chain बराबर है, पांच की है, पहले भी पांच की थी, अब भी पांच की है। लॉक कर दें? नहीं, ये वाली नहीं थी, ये वाली कर रहे हैं हम, इन दोनों में पूछ रहे थे, तो वो तो फाइव की है, one two three four, four की आ जाएगी। तो ये तो हंड्रेड परसेंट एक दूसरे के कौन से होंगे, चेन आइसोमर्स। अगर चेन है तो फिर आप ऑप्टिकल जितने भी हैं वो देखना ही छोड़ दो। मुझे आपसे उम्मीद है आप इसका आंसर चेन आइसोमर्स ही लगाएंगे, ना कि पोजीशंस। कौन से नंबर का एग्जांपल हुआ? इलेवेंथ।
सही है। और जरूरत है क्या हमें? तुमने कहा था सर और प्रैक्टिस की जरूरत है कल। अमन तुमने कहा था ना, और कराऊं? कराऊं और? क्यों भाई अभी तक भी नहीं समझ में आया? कल इतने सारे एग्जाम्पल हो गए, कम से कम पच... कल भी तो मिलते जुलते एग्जाम्पल कराए थे हमने। इसी को बढ़ा देते हैं। ये एक दूसरे के क्या है? हम्म देखिए इसको आपने एक सौ अस्सी पे घुमाया, तो जब कोई चीज वन, अच्छा सेम ही दे दिया, आइडेंटिकल, एक सौ अस्सी पे घुमा दिया, आइडेंटिकल था, ये सॉलिड का डैश हो गया, डैश का सॉलिड हो गया, एनेंशियोमर्स, हंड्रेड परसेंट एनेंशियोमर्स। सही है। अगर किसी ने और चेंज कर दिया, ये इसका आइडेंटिकल एक और बन सकता है। आपको याद है मैं कैसे घुमाता था? मतलब ये हमारे पास ये आया, इसके बाद देखिएगा पूरी चीज उल्टा ले जाना, इसको ऊपर ले जाना। भाई अभी तो अपन ने इसको एक सौ अस्सी यूं घुमाया, एक सौ अस्सी इसको ऊपर घुमा सकते हैं, तो एक और आइडेंटिकल बन सकता है। आइडेंटिकल कैसे बनेगा? ये ये इस तरह से जाएगा, तो ये जो सॉलिड है ये ऊपर जाके क्या बन जाएगा? डैश। और ये जो डैश है ये नीचे आके क्या बन जाएगा? तो बताओ ये एक दूसरे के क्या है? ये भी एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल। हमने दोनों तरह से घुमाना सीख लिया। एक सौ अस्सी पे घुमाने पे कोई फर्क नहीं होता, एक बार इस तरह से घुमा लिया और एक बार इस तरह से भी घुमा लिया, तो इसको भी इस तरह से घुमाया जा सकता है। तो आपको बता लगाना कैसे भी घुमाए वो, हम उसको चुटकियों में कर देंगे बस।
पक्का मैंने फिर बोला है किसी भी कंपाउंड को एक सौ अस्सी पे घुमाने पे कोई फर्क नहीं पड़ता, नब्बे पे घुमाने पर फर्क पड़ता है, लेकिन नब्बे पे घुमाऊंगा ही नहीं मैं। नब्बे पे घुमाने का मतलब इसको बस इतना सा घुमाना बहुत मुश्किल हो जाता है समझना। कोई डाउट नहीं है, सही है। थोड़ा सा चलो फिशर प्रोजेक्शन में करते हैं, ये तो अपन ने सॉलिड वेज में करा। एक और एग्जांपल करते हैं। ये ग्यारह एग्जाम्पल में बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, एक एक में चार चार पांच पांच भी हैं, ठीक है। एक और करते हैं बारह नंबर का example. C H O, C H three O H, O H, C H three और C double O H, C H three, ये एक दूसरे के लिए क्या है आप बता सकते हैं? हम्म मिरर है पूरी तरह, देखो एनेंशियोमर्स, हाँ या ना? ये एक दूसरे के साथ क्या है? एनेंशियोमर्स। सोचने में इतना टाइम क्यों लग रहा है? इतना पढ़ने के बाद ये एक दूसरे के क्या है? एनेंशियोमर्स पूरी तरह से। इसमें तो बहुत आसान होता है मिरर दिखना, आधा मिरर दिखता आधा नहीं दिखता, डायस्टेरोमर्स। पूरा ही मिरर नहीं दिखता, आइडेंटिकल। लो अब मैं आपको परेशान करता हूं अलग तरह से। ये एक दूसरे के क्या है बेटा? मुझ आइडेंटिकल। मैं मुझे बनाते ही दिखता है। मैंने आपको एक गुरु मंत्र और बताया था, याद करो क्या गुरु मंत्र था, आप भी सुनिएगा। अगर सी एच ओ यहां की जगह यहां आ जाए और ये चीज आपस में चेंज हो जाए तो ये इस तरह से चेंजेज करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी इन दोनों का आपस में चेंज, इन दोनों का आपस में चेंज और इन दोनों का आपस में चेंज, कोई फर्क नहीं होता। तो देखो Cl एक सौ अस्सी पे चला गया, वहां पर हर चीज एक सौ अस्सी पे घुमाइए, Cl वहां चला गया, O H यहां आ गया, फ्लोरीन वहां चला गया और वहां का सी एच थ्री यहां आ गया। सारा कंपाउंड एक सौ अस्सी पे घुमाने पर कोई फर्क नहीं पड़ता।
इंडिविजुअल को
पूरा कंपाउंड। अरे इंडिविजुअल कब से घुमाते हैं, वो तो पूरा कंपाउंड घूमता है। ये ऐसे नहीं, ऐसे घुमाया मैंने, ऐसे घुमाऊंगा तो फिर सी डबल ओ एच पता ही नहीं चलेगा ना। इसको ऐसे घुमा दिया, हाँ बस फ्लिप कर दिया यूं, तो सी डबल ओ एच ऊपर चला गया, सी एच ओ नीचे आ गया, सेकंड्स में पता चल गया। कैसे भी घुमा लो, या तो यूं घुमा लो, आप जो कह रहे हो ना, बस इस सी एच ओ को उठा के इधर लाया हूं और ये ऊपर ले गया हूं, ठीक है ना, बस। कोई डाउट? आगे C H O C double O H O H F C H three C L. मैंने यहां चालाकी क्या रखी है, सी डबल ओ एच तो कर दिया, सी एच ओ कर दिया, सही है। कायदे से एफ को वहां जाना चाहिए था, मैं एफ को यहां ले आया, ओ एच सही है, ओ एच को यहां आना चाहिए था, मैं यहां ले आया। बताओ ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? आपके पास ऑप्शन है एनाइसोमर्स, डायस्टीरियोमर्स, आइडेंटिकल। बेटा इसका आइडेंटिकल ये है। अब आप देखो क्या ये उसकी मिरर नहीं दिख रही पूरी तरह से? कौन बताएगा इसका सही आंसर? ये एक दूसरे के एनेंशियोमर्स है। मैंने एक सौ अस्सी पे पूरी तरह से कहां घुमाया?
इसको तो घुमा
आप देख लो, आप लगाओ दिमाग, ये एनेंशियोमर्स है, मैं कह रहा हूं ये एनेंशियोमर्स है। अब आप चैलेंज करो,
फ्लिप करने के बाद सीधा आ जाएगा मिरर। हाँ भैया, नीचे से ऊपर।
आप इसका कंपेयर, इसको पहले ऐसे घुमा लो। अब सी डब्ल्यू एच के सामने सी डब्ल्यू एच आ गया, इसको यहां ला रहा हूं मैं, एक मिनट, आपको शायद तभी दिखाई देगा। इस मॉलिक्यूल को उठा के यहां लिया है, F O H C L C double O H C H three C H O. ये तो समझ में आ गया कि ये दोनों एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल है। अब देखो ये वाला मिरर है या नहीं है? हाँ, क्या ये मिरर है या नहीं है? है। तो बताओ ये एक दूसरे के क्या है, एनेंशियोमर्स। हाँ या ना? लिखो। देखिए अभी भी हमारे को लग रहा है कि कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको एक बार और समझते हैं कैसे।
ये जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं, जब भी कोई रिलेशन पूछेगा ये एक दूसरे के क्या है, तो हमारा ऑप्शन बहुत सारे हो जाते हैं, कौन से आइसोमर्स हैं, ऑप्टिकल है या नहीं है, वो तो हम देख लेते हैं। लेकिन जब हमें पूरा पता चला है कि स्ट्रक्चर नहीं है, ये ऑप्टिकल है, ऑप्टिकल में भी हमारे पास एनाइसोमर्स या डायस्टेरोमर्स या आइडेंटिकल में से एक ऑप्शन बन सकता है। तो सबसे पहले तो फ्लिपिंग इफेक्ट देखें। फ्लिप करते वक्त एक सौ अस्सी पे फ्लिप आप मॉलिक्यूल को पकड़ के ऐसे घुमा सकते हो पूरी तरह से, या ऐसे घुमा सकते हो। लेकिन जब आप ऐसे घुमाओ या ऐसे घुमाओ नहीं पर सॉलिड वेज में और वेज सॉलिड में होता है, ये बात हमेशा पकड़ के चलो, आइडेंटिकल बन जाता है। दूसरा पॉइंट, अगर उसने जो दिया है, उसने बहुत इजी दिया हुआ है आपको, वो उस फैक्टर में नहीं है जिस तरह से आपने सोचा, तो पहले आइडेंटिकल बना के फिर चेक कर लो कि वो वहां पर है या नहीं है। उसका मिरर बन रहा है, मिरर का मतलब इसके लिए लेफ्ट तो इसके लिए राइट, ये मिरर होता है, समझ में आ रहा है? बिल्कुल ऐसे मिरर देखते हैं अपन। तो अगर मिरर बन रहा है फिश, तो इसका मतलब वो एनेंशियोमर से, आधा मिरर बन रहा है आधा नहीं बन रहा है डायस्टेरोमर से, पूरी तरह से मिरर नहीं बन रहा है आइडेंटिकल है। तो जब भी मैं कोई एग्जाम्पल सेलेक्ट करता हूं, मैं आपको फिर बोलता हूं, एग्जाम्पल बनाने वाला मैं हूं तो मेरे दिमाग में आंसर लिखते ही आ जाता है, तो मेरे दिमाग में बनाते वक्त ही आंसर होता है कि मुझे क्या बनाना है। तो मैं हमेशा एक चीज का ध्यान रखता हूं, वो आपको बता दूं। मैंने यहां सी डबल ओ एच लिखा, यहां सी एच ओ लिखा। मैंने अगला एग्जाम्पल यहां सी डबल ओ एच लिख दिया और यहां सी एच ओ लिख दिया। ये दो कायरल हैं। मुझे अब दिमाग में बनाना है कि मुझे बनाना क्या है। मुझे अगर पूरी तरह से आइडेंटिकल बनाना है तो यहां जो भी ओ एच है पूरी तरह से आइडेंटिकल, उसको मैं यहां पर लेके आऊंगा। यहां पर सी एल है तो वो सी एल को मैं यहां लिख दूंगा पूरी तरह से ना, ये यहां जाएगा, ये यहां जाएगा। यहां पर बी आर है तो ये यहां जाएगा मेरे लिए, और यहां पर अगर फ्लोरीन है तो वो फ्लोरीन मेरे पास इस जगह आ जाएगा। तो ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, ये दिमाग में मेरे अंदर तक बैठा रहेगा, सही है। अब मुझे आइडेंटिकल नहीं चाहिए, मुझे डायस्टेरोमर चाहिए, तो मैं एक पेयर चेंज कर दूंगा। मुझे एनांशियोमर चाहिए, मैं एक और पेयर चेंज कर दूंगा। कोई लैंग्वेज में दिक्कत आ रही है आपको समझने में? तो इस तरह से चेंजेस करते वक्त ही मेरे पास आंसर आ जाता है। तो अगर ये एक दूसरे के पूछे जाएं तो क्या होंगे, जल्दी से बोलो, आइडेंटिकल। एक पेयर चेंज कर दिया मैंने, सिर्फ एक पेयर O H F, नीचे वाला नहीं किया, ऊपर वाला किया, यहां बी आर और यहां सी एल, डायस्टीरियोमर्स। एक पेयर चेंज करा है, इस बार मैं नीचे वाला करना चाह रहा हूं, ये वाला आपस में, तो यहां O H, यहां F, C L B R, तो अगेन डायस्टीरियोमर। दोनों चेंज कर दिए मैंने। दोनों कैसे चेंज कर दूंगा? फ्लोरीन यहां था, मैंने फ्लोरीन को कहां रख दिया, यहां, और यहां O H रख दिया, यहां बी आर, यहां सी एल, एनेंशियोमर्स। तो मुझे क्वेश्चन करते वक्त आंसर मिलता है, तो तुम्हें पूरा टाइम दिया जा रहा है तो आप कर सकते हो आराम से। आ रही है बात समझ में? अगर मैंने फ्लिप ही नहीं करा और मैंने वही दे दिया C double O H C H O, तो कोई दिक्कत ही नहीं, फिर तो और आसान है। अब मैं देखता हूं कि मैंने, मुझे क्या चाहिए, मुझे आइडेंटिकल चाहिए, तो उठा के एज it is दोबारा लिख दूंगा, एफ इधर, बी आर इधर, ओ एच इधर, सी एल, आइडेंटिकल हो गया। एक पेयर चेंज करूंगा, एक पेयर चेंज करना है केवल इन दोनों में, सी डबल ओ एच, तो मैं क्या कर रहा हूं यहां पर ओ एच और यहां पर क्या लिख दूंगा एफ, और यहां बी आर, यहां सी एल, तो ये एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, ये एक दूसरे के क्या होंगे, डायस्टेरोमर्स। नीचे वाला पेयर चेंज करता हूं, ऊपर वाला नहीं करता तो भी डायस्टेरोमर्स, दोनों चेंज करता हूं आइडेंटिकल। समझ में आ गई लैंग्वेज? दिक्कत क्या आती है? दिक्कत ये आती है कि आपको एक साथ सी एच ओ ऊपर की जगह यहां नीचे था, मैंने ऊपर कर दिया, तो सबसे पहले उसका आइडेंटिकल बना लो और फिर चेक करो कि मैंने क्या पेयर चेंज किया।
मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो एक सौ अस्सी पे है तो उसको एक सौ अस्सी मतलब एफ और ओ एच दोनों का पोजीशन चेंज कर लिया तो एक सौ अस्सी वाला।
नहीं नहीं, ऐसे मत सोचो बेटा, गलत जा रहे हो। जो मैं सोच रहा हूं वही सोचो बस, मैं जो सोच रहा हूं वो समझ में आ गया ना, बस। ज्यादा से ज्यादा मैं क्या कर सकता हूं, मैं और चालाक हूं, समझना। मैं समझ चुका हूं कि बच्चा इतना तो जान ही चुका है, मैंने बता दिया तो बच्चा जानेगा, थोड़ा और बढ़ाने की कोशिश करता हूं। ये चेंज कर दिया आइडेंटिकल। फिर उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं, और चालाकी कर रहा हूं, चालाकी की भी लिमिट चेंज कर रहा हूं। क्या चेंज कर रहा हूं, O H को यहां की जगह मैं यहां ले गया, पोजीशन आइसोमर्स, क्योंकि जो O H पहले सी डबल ओ एच वाले कार्बन से अटैच कार्बन पे था वो अब दूर, दूर हो गया, तो स्ट्रक्चर पहले देखना चाहिए आपको। अब ऐसी गलती तो नहीं करेंगे आप, सबसे पहले क्या देखेंगे, स्ट्रक्चर, पक्का। और भी चालाकी कर सकता हूं, देखो C double O H O H F, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, अभी तक आइडेंटिकल है। इसको मैंने पकड़ के इसको पूरा घुमा दिया, ये सी एल यहां की जगह मैं यहां ले गया, यानी इसको नहीं छेड़ रहा मैं, सी एल यहां ले गया, बी आर यहां ले गया और सी एच ओ यहां ले गया।
आपको मालूम है एक को पकड़ के अगर पूरी चीज को रोटेट किया जाता है तो आइडेंटिकल रहता है। तो बताओ ये इसका क्या है? आइडेंटिकल। ये इसका क्या है? आइडेंटिकल। तो ये एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल। समझ में आ रही है लैंग्वेज? तो ये भी मैं कर सकता हूं। और अगर मैंने इस बी आर को पकड़ के सिर्फ एक पेयर चेंज करा, सिर्फ एक पेयर, ये Cl और OH को एक साथ चेंज कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा? ये वाला पार्ट एनांशियोमर्स रहेगा, ये अलग रहेगा, तो, तो ओवरऑल ये क्या बन जाएगा? डायस्टेरोमर्स। इससे टफ आपसे कोई नहीं पूछ रहा। तो एक क्लास टेस्ट ले लें अपन, इसको समझ लिया, किसी को कोई दिक्कत नहीं है अब? चलिए लिख लीजिए। देखिए कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसमें हमें रिलेशन बताना है कि एक दूसरे के क्या लगेंगे, और बहुत आसानी से बताना है, जल्दी जल्दी। मेरे दिमाग में C H two O H यहाँ नीचे था, यहाँ ऊपर था, चल जाने दो। अगर सी एच टू ऊपर गया है तो O H को यहाँ आना चाहिए था और आ चुका है। क्या लग रहा है आपको आंसर? सब ने मिलजुल के आंसर दिए हैं, चीटिंग कर ली। तो ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, बिल्कुल सही आंसर है। अगला एग्जाम्पल, ये एक दूसरे के क्या है? ये मिरर है, और मिरर है यानी ये इंडिविजुअली अपने आप में मेजो है, ये मेजो है, मेजो है, लेकिन ये एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल। अगेन सही है, ये आइडेंटिकल ही है, कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये है ही एक ही कंपाउंड, इसका ऑप्टिकल आइसोमर सही नहीं, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये भी ऑप्टिकल इनएक्टिव, और दो ऑप्टिकल इनएक्टिव कंपाउंड एक दूसरे के आइडेंटिकल ही होंगे। इस जगह, इस जगह बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना। तो ये एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल। ये एक दूसरे के क्या है? Again identical. क्यों? क्योंकि प्लेन ऑफ सिमेट्री यहां पर भी है, सेम है। या आप इसको पूरा रोटेट कर दो एक सौ अस्सी डिग्री में, दिख जाएगा <coughs> वही कंपाउंड दिख रहा है, कहीं कोई दिख ही नहीं रहा। एक सौ अस्सी पे घुमा दो आप, मेजो है वो पॉइंट पे, हंड्रेड परसेंट ये भी एक दूसरे के क्या है? आइडेंटिकल। फोर्थ क्या रहेगा एक दूसरे, देखो ये ऑक्सीजन इधर आया, इसको इधर ले गए, तो ये इधर घूम गया, ये भी इधर घूम गया, अगेन आइडेंटिकल।
ये O के पास सी टू एच फाइव था, ये भी O के पास सी टू, इसको मैंने इस तरह से फ्लिप किया है तो इस हिसाब से पूरा ये घूम गया, सी एच थ्री नीचे आ गया और ये जो सॉलिड था वो डैश डैश सॉलिड में हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल। यार identical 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 identical.
Six
Six वाला कैसे, ये सी एच ओ इधर आया है, सी एच सी मेरा यहां आया है, ध्यान से सुनो, तेरी पार्टी कैंसिल। सी एच ओ के साथ ये चेंजेज हुआ है, ये सी एच सी को यहां जाना चाहिए था, ये यही रह गया, यानी ये मिरर हो गया। सोचो एक मिनट, नहीं समझ में आएगा मिरर क्यों, क्योंकि यहां सी डबल एच है, यहां सी एच ओ है, तो मिरर एकदम से नहीं बना सकते। तो पहले तो या तो आप इसका वो बना लीजिए रोटेशन में, लेकिन मैंने जैसे ये करा तो ये OH मेरा पास कहां जाना चाहिए था, यहां। एक मिनट, OH यहीं पर ही है, यानी ये वाला पार्ट तो क्या है आइडेंटिकल, और ये सी एच सी को यहां आना चाहिए था, ये सी एच सी को यहां आना चाहिए था, आया नहीं, तो डायस्टेरियोमर्स। ऊपर वाला पार्ट आइडेंटिकल है, नीचे वाला नॉन आइडेंटिकल है, डायस्टेरियोमर। तो अभी तक सिक्स आउट ऑफ सिक्स किसके करेक्ट है? दो जने, पार्टी में सिर्फ दो ही जने चल रहे हैं। सेवेंथ ध्यान से देखते हैं, सी टू एच फाइव, ध्यान से देखिएगा, इस जगह मैंने सी एच ओ को इस पेयर को चेंज करा है, ध्यान से सुनना, और इस पेयर को भी चेंज किया है आपस में, तो दो पेयर आपस में चेंज हो जाते हैं, और ये दो पेयर इवन पेयर चेंजेज में हमेशा आइडेंटिकल मिलता है और ऑड पेयर चेंजेज में एनेंशियोमर्स। तो ये भी आपका आइडेंटिकल। यहां मैंने आयोडीन को पकड़ा है, सही है। अच्छा, फ्लोरीन अपनी पोजीशन चेंज करके नीचे आया है, ओके, तो ये तो पूरा ही चेंजेज हो गया। आइडेंटिकल को लॉक कर दिया, फ्लोरीन नीचे आया, क्लोरीन ऊपर गया, ब्रोमीन इस तरफ आया। एक को पकड़ के अगर चेंजेज हो रहे हैं, यानी कि हमेशा इवन चेंजेज ही होंगे, और ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे, आइडेंटिकल। ये भी आइडेंटिकल है, इसको पकड़ लिया, फ्लोरीन को नीचे लाया, क्लोरीन को यहां ले गया, ब्रोमीन को यहां रहा। ऐसा मैंने आपको बताया, एक को पकड़ के अगर पूरा रोटेट करा जाए बाकी तीन को identical. C L C S three same है, ये दोनों आपस में चेंज हुए हैं। एक पेयर चेंज होने पे आपको क्या मिलता है, सिंगल पेयर चेंज होने पे एनेंशियोमर्स, एनेंशियोमर्स, ये एनेंशियोमर्स हो गया। अभी तक किसके सही है?
हो गया एक गलत, अभी एक बच रहा है बेटा। क्या है इसका आंसर तुम्हारे से? ये हाँ एनेंशियो लगा है,
आइडेंटिकल नहीं है।
तो ये ध्यान से देखना है। अगर यहां देखा जाए तो कोई भी लॉक्ड है क्या? नहीं, ये यहां चेंज हुआ है और ये यहां चेंज हुआ है। Cl ऊपर चला गया, C H three नीचे आ गया, O H इधर आया, Br उधर चला गया, यानी आइडेंटिकल।
फिर मुझे ये वाला समझ नहीं आता जब वो एक
ये बिल्कुल ऐसे चेंज कर दिया वन पेयर, और ये बिल्कुल ऐसे चेंज कर दिया वन पेयर, यानी कि एक तरह से देखा जाए वन एटी।
यहाँ भी आइडेंटिकल होता है। हमने पीछे वाला क्वेश्चन था एक, उसमें आ, दो पेयर चेंज कर दिए तो वहाँ इनएंशियोमर हो गया था। वो क्योंकि वहाँ मेजर बन रहा था।
वो यहां पर मेजो बन रहा था कहीं,
हाँ, तो आइडेंटिकल
जो भी है पहले तो ये समझ में आया ना, उसको अपन समझ लेंगे। ये हमारे लिए क्या है, ये आइडेंटिकल। तो एट नंबर भी आइडेंटिकल था, एक को पकड़ के पूरा घुमाया आपने, एक को घूमते ये Cl वहां गया, F यहां आया, Br यहां आया, सॉरी Br ऊपर गया, F इधर आया, Cl इधर गया। हाँ, एक को लॉक करके आप बाकी के तीनों को क्लॉकवाइज घुमाओ या एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आइडेंटिकल रहेगा। लेकिन तीनों को घुमाना है फिर। हाँ बिल्कुल इवन चेंजेज आएंगे। वो तो जब आप इसको यहां से घुमाओगे, एक चेंज दो चेंज, वो पूरा ही घूमता है देखा जाए तो, दो चेंज में चेंजेस हो जाएगा पूरा। कोई दिक्कत? तो इवन ही आएंगे, आप चाहे तो चेक करके देख लेना। तो forty out of forty. दोस्तों ये कुछ एग्जाम्पल है जिसमें आपको रिलेशन बताना है कि फर्स्ट यानी ए और बी में क्या रिलेशन है, यानी फर्स्ट वाला ए कहलाएगा, सेकंड वाला बी, ए और बी, ए बी। आपको मेरे साथ बनाना है, शुरू करें। सबसे पहले जब आप इन सबके सॉल्यूशंस बना रहे हैं तो आपके पास बहुत सारे चांसेस हैं। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप डायरेक्ट सब कुछ कर सकते हैं, नहीं तो शुरुआत में सबके फिशर बना लो। लेकिन फिशर बनाने से पहले ये चीज़ तो देख सकते हैं कि जिस कार्बन पे सी एच ओ है उस पर आयोडीन और ब्रोमीन है या नहीं है। तो जिस कार्बन पे सी एच ओ है उस पर आयोडीन ब्रोमीन है, और जिस पे सी डबल ओ एच है उस पर फ्लोरीन क्लोरीन है या नहीं है, है। अगर ऐसा नहीं होता तो या तो वो कंपाउंड डिफरेंट होते या फिर स्ट्रक्चर आइसोमर्स होते। हो सकता है ये आयोडीन इस जगह हो जाता है इस कार्बन से और ये क्लोरीन उस तरफ चला जाता, तो ये एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, structure isomers. Position change, structure first. मैंने हमेशा कहा है स्ट्रक्चर की प्रायोरिटी ऑप्टिकल से या स्टीरियो से ज्यादा होती है। अब आगे, अब ये दोनों कैसे हम देखें, सही है। तो या तो दोनों का फिशर बनाओ, फिशर बनाना बहुत आसान है। आपने क्या करा, दिमाग में यही रखना है कि सी डबल ओ एच को नीचे आ जाओ, दोनों वाई आपको ऐसे दिखे बिल्कुल क्लियर, सही है ना, और इसको ऊपर ले जाओ तो सी डबल ओ एच ऊपर चला जाएगा, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, और सी एच ओ नीचे आ जाएगा। तो जब आपके पास दिमाग में ये आएगा ये सी एच ओ, मैंने आपको पहले ही बताया, ठीक है ना, तो आप चाहे तो सी एच ओ ऊपर रखें, आप चाहे तो सी डबल ओ एच ऊपर रखें, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मेरे लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। आ रही है बात समझ में? तो जब आप ऐसे देखेंगे, सपोज आपको, आप बताइए आपको सी एच ओ ऊपर रखना है या सी डबल ओ एच, किसी को भी रखो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो समझ में आ गया कि ये नीचे आएगा, तो आपका कंपाउंड रफ के लिए मैं बना रहा हूं, C H O, C double O H, bromine, iodine, dash और सॉलिड। फ्लोरीन डैश पे चला जाएगा, जो नीचे सॉलिड पे होता है वो ऊपर इस पे आ जाता है, और यहां पर ये क्या हो जाएगा, सी एल। कोई समझ में आ रहा है? ये तो आप कर सकते हो। अब जब आप इस तरह से देख रहे हो, इसका मतलब आप ऐसे देख रहे हो, तो सी डबल ओ एच ऊपर दिख रहा है आपको, सी एच ओ नीचे दिखेगा, तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा, C L outside the plane, यानी क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये राइट या लेफ्ट, राइट, तो लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, समझ में आ रहा है? तो ये आपके पास सी डबल ओ एच ऊपर देखा, क्लोरीन आउटसाइड है आपका, तो आउटसाइड को आप कैसे बनाओगे, इस तरह से, क्लोरीन आपके पास यहां आएगा, फ्लोरीन यहां आएगा, आयोडीन यहां आएगा, ब्रोमीन यहां आएगा। बोलो यस और नो, सही है? मैं फिर बोल रहा हूं, ये हमारे लिए राइट हो जाएगा, ये टॉप होगा, ये क्या हो जाएगा, बॉटम। कोई डाउट आपको? तो ये हमारे लिए बॉटम, ये टॉप, ये लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, और ये सी डबल ओ एच हमने ऊपर रखा, सी एच ओ नीचे रखा, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते चले गए हम, सही है। मैंने पहले भी बताया था, dash solid dash solid, left right left right, ये ऊपर रखना है, ये नीचे रखना है। ये ऊपर रख लिया तो फिर आपका आयोडीन या ऊपर जाएगा और कहां जाएगा, ये यहां, वो तो बात बराबर है। अपन किसी भी मॉलिक्यूल को एक सौ अस्सी पे घुमाते हैं तो ये चीजें आपस में चेंज होती है और ये एक दूसरे पे आपस में चेंज होती है। तो ये आपने फिशर बना लिया, बना लिया, बहुत अच्छा लगा। अब खत्म बात। इसका भी फिशर बना ले, कैसे बनेगा फिशर इसका?
इसके लिए भी मैं थोड़ा सा रफ बना देता हूं जिससे आपके लिए सही रहे। दोनों वाई ऐसे बनाता हूं, सी डबल ओ एच नीचे ले आया, फ्लोरीन क्लोरीन, बोलो सही है, सी एच ओ इधर, ब्रोमीन और आयोडीन, हाँ या ना। तो ये हमारे पास हो गया, ये हमारे पास हो गया ब्रोमीन आयोडीन। ये वाला वाई तो सीधा था ही, ये भी हमने बना लिया, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर वही चीज, ये वाला टॉप पे होता है, ये बॉटम पे होता है, सही है। जब हम ये देखेंगे तो हमारे लिए ये होते हैं लेफ्ट लेफ्ट राइट राइट, बिल्कुल जो है वैसा ही दिखते हैं, ये टॉप ये बॉटम। तो ये हमारे पास C H O C double O H, C double O H के साथ कौन जुड़ा हुआ है, क्लोरीन फ्लोरीन, और फ्लोरीन के पीछे ब्रोमीन और आयोडीन यहां पर आ जाएगा, सही है। लेकिन दिक्कत क्या आ रही है, हमने ये तो बना लिया, इसका फीचर बना लिया, इसका फीचर बना लिया, लेकिन ये अब हमारे लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ सी डबल ओ एच ऊपर है, तो इसको वापस चेंज कर लो, C double O H C H O fluorine, और ये क्या हो जाएगा, ये फ्लोरीन वहां जाएगा, क्लोरीन ब्रोमीन, और यहां क्या हो जाएगा, ब्रोमीन इधर आयोडीन इधर, दस। अब आप बताइए क्लोरीन के सामने फ्लोरीन आ रहा है या नहीं आ रहा? नहीं आ रहा, जबकि आयोडीन के सामने ये भी नहीं आ रहा, पक्का वो का वही है। तो ये एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल। तो इसका मतलब ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, तो ये भी एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल। ये तो रहा हमारा मेथड जो बहुत लेंथी है, मैं डायरेक्ट ही दिख रहा है क्योंकि सी डब सी एच ओ जब मैं यहां दिख रहा है तो मैं क्यों नहीं इसको भी वैसे ही देख लूं। सी डबल ओ एच आप देखो इस जगह को अगर आपने ऐसे चेंज करा तो आपको क्या वो आइडेंटिकल नहीं दिख रहा? सी डबल ओ एच आप पीछे से देखेंगे क्योंकि ये वाली चीज इधर से है तो इधर से देखें, सी एच ओ आपको पीछे से देखें, थोड़ा सा देखने का फर्क पड़ेगा। सी एच ओ ब्रोमीन और आयोडीन, ब्रोमीन आयोडीन, तो ब्रोमीन आयोडीन इस तरह से दिखेगा, लेफ्ट में ब्रोमीन और इधर से देखेंगे ब्रोमीन आयोडीन, बिल्कुल लेफ्ट में ब्रोमीन है। तो वो प्रैक्टिस से आपको आ जाएगा कि ये वाली चीज पीछे से देखने पे सेम आ रही है, इसको घुमाया सी एच ओ तो क्लोरीन आपको क्या दिखाई देगा पीछे से, जब आप पीछे से देख रहे हो बोर्ड के पीछे से, तो क्लोरीन आपको किस तरफ दिखाई देगा, किस तरफ दिखाई देगा, क्लोरीन राइट की तरफ। और इसको घुमाओ C H O, chlorine solid की तरफ जाएगा, यहां पर भी आपको वही चीज दिखाई देगी। तो कहीं ना कहीं आपको देखने में थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, प्रैक्टिस की जरूरत है, लेकिन आप धीरे धीरे प्रैक्टिस बनाएंगे तो आपको डायरेक्ट भी दिखाई देगा।
Is that clear? Otherwise ये मेथड तो है ही हमारा, ऐसा तो है नहीं। तो आइडेंटिकल पता लग गया आपको। अब इसको देखो, ये एक दूसरे के क्या है बता सकते हो? ब्रोमीन के साथ मैंने आयोडीन, फ्लोरीन के साथ, अरे गलती हो गई यार, ये तो डिफरेंट कंपाउंड हो गए, ये क्या हो गए, डिफरेंट हो गए। यहां मैं क्या कर देता हूं, यहां मैं क्लोरीन और फ्लोरीन कर देता हूं। क्या कर देता हूं मैं, क्लोरीन एंड फ्लोरीन। अब बताइए क्या होगा, देख के जल्दी से जल्दी से इसको बताएं। चलो मैं बता देता हूं आपको, आप खुद देखो, इस कंपाउंड को पूरा मैंने एक सौ अस्सी पे घुमाया। पहले तो ये बताओ ये कायरल है या नहीं है? नहीं है, क्योंकि इसके इस तरफ वैलेंसी में पहला कार्बन है, दूसरा कार्बन है, इधर भी पहला कार्बन है, दूसरा कार्बन है, और तीसरे पे iodine bromine, same iodine bromine है, तो यहाँ कायरल ही नहीं है। अब जब कायरल नहीं होगा तो फिर सिर्फ क्या हो सकता है, जी आई हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। सही है। तो जी आई, अब आप ये देखिए, मैं मान लेता हूं क्लोरीन और ब्रोमीन दोनों क्या है, पीछे की तरफ है, क्लोरीन फ्लोरीन, क्लोरीन ब्रोमीन। यहाँ क्लोरीन ब्रोमीन मतलब क्लोरीन और ब्रोमीन सेम डायरेक्शन में है या नहीं है, यहां पर भी सेम डायरेक्शन में है, दोनों जगह क्लोरीन ब्रोमीन सेम डायरेक्शन में है ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्लोरीन ब्रोमीन दोनों जगह ऊपर ऊपर हो या दोनों पीछे हो, बात एक ही है। तो ये एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल, ये एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल। लेकिन आइडेंटिकल करने के लिए पहले आपको क्या चेक करना पड़ेगा, इसकी भी position one two three four पे ही हो, ये भी वन टू थ्री फोर हो, मतलब बिल्कुल वन टू थ्री फोर हो, ये नहीं हो कि वन थ्री हो जाए वहां वन फोर हो जाए, गलत हो जाएगा, फिर तो कंपाउंड क्या हो जाएगा, डिफरेंट, यानी स्ट्रक्चर आइसोमर्स हो जाएगा।
तो यहां सारी पॉसिबिलिटीज थी, स्ट्रक्चर, स्टीरियो, ऑप्टिकल, जो भी आप देख सकते हो, एनेंशियोमर्स। तो ये इस जगह तो हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है। वैसे भी मैंने रूल बनाया था कि अगर किसी को एक सौ अस्सी पे घुमाए तो डैश सॉलिड हो जाता है और सॉलिड डैश हो जाता है। क्या ये हो गया? इधर देखिए ब्रोमीन, वो डैश सॉलिड हो गया, सॉलिड डैश हो गया, यानी कोई फर्क हुआ ही नहीं है। और ये वैसे भी ऑप्टिकल नहीं थे, तो इसका मतलब ये क्या बन गया हमारे लिए, पूरा एक सौ अस्सी पे घुमाया गया है, हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है, कोई दिक्कत नहीं है। श्योर लॉक कर दे। देखो ये घूम के इधर जाएगा, ये घूम के इधर आएगा। अब इस, हाँ बोलो बेटा, पोजीशंस देखो, मान लो इसको नंबर वन दे दो, one two three four, four पे आ गया, वन दे दिया, टू थ्री फोर, पोजीशन भी देखनी पड़ती है आपको। तो ये तो छोटे छोटे पॉइंट्स है जो आपको याद रखने पड़ेंगे। इस तरफ देख लो, अब यार यहां क्या दिक्कत आ रही है कि कायरल तीन है तो फिशर तो बनाना ही पड़ेगा आपको। तो फिशर बनाने के लिए एक दो तीन, आप मेरी तरह से करो या तो बहुत तेज स्पीड, क्योंकि अब यहां पर छोटी स्पीड नहीं चलेगी। सी एच सी ऊपर लिखा, ऐसे देखना, मतलब आई यू पी ए सी मेथड से करा करो जब बड़े हो तो। तो फ्लोरीन कहाँ होगा? बाहर की तरफ, हमेशा उस तरफ से देखो जहां से सॉलिड और वेज पास दिखा रही हूं। तो फ्लोरीन कहाँ दिखाई देगा, जल्दी बोलो, बाहर। तो ये फ्लोरीन बाहर यानी कि लेफ्ट, फ्लोरीन OH। ऊपर से देखा क्लोरीन कहाँ है, इस जगह क्लोरीन बाहर की तरफ, बाहर यानी कि लेफ्ट, लेकिन गलत देखा ना, आपको नीचे से देखना था, तो क्लोरीन जो लेफ्ट में दिखाई दे रहा था वो राइट में लिख दो। इधर देखा, ये सही है, ऊपर से देख रहे हैं, आयोडीन कहाँ है, लेफ्ट, लेफ्ट है, और OH यहां पर, और ये सी एच थ्री, बिल्कुल सही जा रहा है। इस इस जगह आयोडीन इस वाले कार्बन पे है, यानी कि लास्ट। तो कोशिश करते हैं कि अपन अब इसको इस तरह से देखेंगे जिससे अपन को फ्लोरीन और OH पहले दिखाई दे। मेरी बात समझ में आ रही है? तो मैंने वही करा, इससे क्या है, रोटेशन रूल करने की दिक्कत नहीं आएगी, बहुत आसान रहेगा। C H O sorry C H three यहां पर लगा दिया आपने, दिख रहा है सी एच थ्री। फ्लोरीन कहां दिखाई दे रहा है, बाहर की तरफ, यानी कौन सा है ये, सॉलिड, फ्लोरीन बाहर है, यानी राइट या लेफ्ट, राइट, फ्लोरीन OH। फिर यहां देखे, यहां ब्रोमीन बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, यानी राइट, तो ब्रोमीन को कहां लिख दोगे, लेफ्ट। समझ में आ रहा है? और यहां पर OH बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, और सही भी देख रहे हो, OH राइट पे दिखाई दे रहा है, बिल्कुल सही है।
अब बहुत आसानी से दिखेगा, O H के सामने O H, Br के Cl के सामने Br, तो इतना पार्ट ऑप्टिकल एक्टिव है, मतलब सॉरी मिरर है, इतना नहीं है, तो क्या कहलाएंगे ये? डायस्टीरियोमर्स। डायस्टीरियोमर्स सही है। तो आपको ये रिलेशन एक दूसरे के डायस्टीरियोमर्स है, डायस्टीरियोमर्स, ये एक दूसरे के आइडेंटिकल और ये भी एक दूसरे के आइडेंटिकल निकल गए, एनाइसोमर्स तो निकला ही नहीं हमारे लिए, ठीक है। तो तीनों किसके सही थे? सबके सही थे, वेरी गुड। तो लिख लें इसको। इस एग्जाम्पल को फिर देखते हैं, ये वाले में दिक्कत आ रही है आपको। तो सबसे पहले तो ये देखिएगा कि सेम कार्बन पे सेम एटम है या नहीं है, क्लोरीन फ्लोरीन क्लोरीन फ्लोरीन, दूसरे पे ब्रोमीन आयोडीन ब्रोमीन आयोडीन, तो ये इस अभी तक स्ट्रक्चर आइसोमर्स नहीं है। फिर क्या देखेंगे आप कि इसके रेस्पेक्ट में इसकी पोजीशन फोर हो या इसके रेस्पेक्ट में इसकी पोजीशन फोर है, तो वहां पर भी वही है या नहीं है, वन टू थ्री फोर, हाँ वही है। तो अभी भी स्ट्रक्चर आइसोमर्स नहीं है। तो अब स्ट्रक्चर नहीं है, अब ये बनेंगे या तो जीआई या ओआई, यानी स्टीरियो। तो जीआई ओआई के देखने के लिए क्या ये कायरल है? नहीं। ये भी कायरल है? नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी दोनों वैलेंसी सेम है, अपोजिट डायरेक्शन में आके, और जब दो वैलेंसी सेम होती है, यानी इसकी चौथी वैलेंसी पे ये पहली मान लो या दूसरा तीसरा चौथा, वही है, सेम पोजीशन आ रही है, सेम एटम आ रहे हैं और सिमिलरिटी दूसरी तरफ से आ रही है, तो इसका मतलब दो वैलेंसी सेम है, यानी उसमें पीओएस है, प्लेन ऑफ सिमेट्री है, और वो कभी भी ओआई नहीं होते जिनमें पीओएस आ जाता है या दो वैलेंसी सेम आ जाती है। थर्ड, अब ये ओआई नहीं है तो अब क्या देखना है, सिर्फ जीआई। जीआई देखने के लिए यहां देखो आयोडीन और फ्लोरीन सेम डायरेक्शन में, यानी दोनों आगे हो या दोनों पीछे हो, है सेम डायरेक्शन में, आयोडीन फ्लोरीन सेम डायरेक्शन में, और यहां पर भी आयोडीन और फ्लोरीन सेम डायरेक्शन में, दोनों डैश या दोनों सॉलिड, तो इसका मतलब अब ये जीआई भी नहीं है। जब जीआई नहीं है, ओआई नहीं है, एसआई नहीं है, तो ये क्या है इसका मतलब आइडेंटिकल। ये तो है लॉन्ग मेथड। शॉर्ट मेथड ये कि अगर किसी को एक सौ अस्सी डिग्री में पूरा घुमा दो, जैसा कि यहां घुमाया गया है, तो वो आइडेंटिकल होता है, सॉलिड डैश हो जाता है, डैश सॉलिड हो जाता है, बस ये चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। अब तो शॉर्ट लॉक कर दें। हाँ, अगर इसकी पोजीशन यहां से हटा के यहां लगा दी होती तो अब बताओ ये एक दूसरे के क्या होते हैं, ओआई या एसआई? एसआई, स्ट्रक्चर आइसोमर्स, क्योंकि पोजीशन चेंज हो गई। तो अब ये जीआई या ओआई है, एक दूसरे के बोलना ही बेवकूफी है, क्योंकि आपने क्या बोल दिया है, एसआई। स्ट्रक्चर आइसोमर्स बोलने के बाद आपको कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप तो आप हैं, ये लो अब बताओ क्या होगा, Fluorine chlorine, fluorine chlorine, bromine iodine. ये बताना कि ये एक दूसरे के क्या है, अच्छे अच्छों के बस की बात नहीं है, लेकिन आपके बस की बात है। अब आप इसको बताने में थोड़ा सा दिक्कत तो आएगा आपको कि आपने करा क्या, पोजीशन चेंज कर दी, अब ये एक दूसरे के क्या है, समझ में आ रहा है। तो पहले तो ये देख लो, क्या देखोगे आप, देखो मेरे लिए ये बात तो समझ में आ गई कि आ, दोनों के बीच में एक का ही डिफरेंस है और इस तरफ की वैलेंसी इस तरफ की वैलेंसी सेम नहीं है, यानी कि दोनों ही आपके लिए क्या है, दोनों ही क्या है आपके लिए एक तरह से कायरल कार्बन है। बोलो यस और नो, कायरल कार्बन है या नहीं है? अब कायरल कार्बन है तो बहुत सारे पॉइंट्स हमारे पास बन जाएंगे कि ये एक दूसरे के एनांटियोमर्स हैं या डायस्टीरियोमर्स हैं। तो आप ये बताइए, आयोडीन और फ्लोरीन सेम डायरेक्शन में, आयोडीन फ्लोरीन, यहां पर आयोडीन और फ्लोरीन सेम डायरेक्शन में, बिल्कुल सेम डायरेक्शन में। अगर सेम डायरेक्शन में तो जी आई तो नहीं है, तब बचा क्या, ओ आई चेक करना और आइडेंटिकल चेक करना। अगर ओ आई भी नहीं निकले तो आइडेंटिकल होंगे। तो या तो ये आंसर इसका क्या होगा, ओ आई या फिर आइडेंटिकल। ये जी आई नहीं है पक्का, ये जी आई तो नहीं है, ये बात तो तय हो गई। और जी आई ही डायस्टीरियोमर्स होते हैं, साइक्लिक के अंदर तो बहुत यूज करते हैं, जी आई डायस्टीरियोमर्स है, यानी ये एक दूसरे के डायस्टीरियोमर्स तो नहीं है। तो ये या तो क्या होंगे एक दूसरे के, ओ आई या फिर आइडेंटिकल। अब मेरे लिए दिक्कत क्या आ रही है कि मैं कैसे इसको प्रूव करूं कि ये आइडेंटिकल है या ओ आई है। इसके लिए मैंने इनका क्या करा, फिशर बना दिया। मैं कुछ नहीं सोच रहा, फिशर बना दिया। तो मैंने किस तरह से देखा, ऊपर से देखा, समझना। अब आप मेरे को ध्यान से देखिए, अगर मेरे को समझोगे तो यहां पर समझ पाओगे। ये क्वेश्चन इतना आसान नहीं है। आपने ऊपर से देखा, तो जब ऊपर से देखा तो ये ये फ्लोरीन है और ये क्या है, क्लोरीन है। बोलो यस और नो, फ्लोरीन है और ये क्या है, क्लोरीन है। फिर उसके ऊपर वाला कार्बन कुछ भी नहीं है, नॉर्मल कार्बन है, दोनों हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, तो ये सी एच टू हो गया। लेकिन उसके ऊपर वाला कार्बन क्या है, फिर कायरल आ गया। तो इसको ऊपर से देखने की जगह अगर आपने इधर से देखा होता तो शायद आपका आंसर ज्यादा इजीली निकल जाता। समझ में आ रहा है? तो क्योंकि ऊपर से देखने में आपको देखते जाओ कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ऊपर से गया ये आ गया, फिर इधर से जैसे देखा तो आयोडीन क्या है, बाहर की तरफ है, बाहर की तरफ है, तो बाहर कौन सा हाथ है मेरा, जल्दी बोलो, लेफ्ट। तो ये आयोडीन लेफ्ट है और उसके साथ क्या होगा, ब्रोमीन, और उसके बाद कार्बन, फिर carbon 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 dotted चलेंगे।
चलने दो, समझ में आ गया। तो ये हमारे लिए हो गया, ये C H two C H two चलेंगे, जाने दो, तीन तीन कार्बन तक कोई दिक्कत नहीं है। आ गई बात समझ में? तो ये तो हो गया इसका फिशर। इसका फिशर बनाओ। इसका फिशर बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये बीच में H H C H two है, नॉर्मल है, ये C H two dot dot C H two dot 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 dot. अब इसका बनाओ और इस तरह से देखो कि आयोडीन वाला आपको पहले दिखाई दे, तो आप इधर से देखोगे, बोलो यस और नो, ऊपर से देखोगे तो ये आयोडीन आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, लेफ्ट या राइट? जल्दी बोलो, लेफ्ट। तो लेफ्ट आयोडीन दिख गया, और ब्रोमीन कहाँ दिख रहा है आपको, यहां। फिर इधर देखा, ये क्लोरीन कहाँ दिख रहा है आपको, राइट, ये क्लोरीन राइट हो गया आपके लिए, तो फ्लोरीन। तो अब आप बताओ क्या दिख रहा है आपको, ये दोनों एक दूसरे के क्या दिख रहे हैं, हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है। Is that clear? ये एक दूसरे के आइडेंटिकल है, बोलो यस, क्लियर है कंसेप्ट। क्या हम डायरेक्ट बोल सकते थे इन दोनों कंपाउंड को देखते हुए कि आइडेंटिकल है? बड़ी मुश्किल हो जाती है यार, ये पोजीशन चेंज हो रही है हमारी, घुमा देता है। बोलने बोलना तो जा सकता है, लेकिन हम हमेशा क्या रहेंगे, कंफ्यूजन में रहेंगे। एक छोटी सी गलती हमारे लिए दिक्कत आ जाएगी। आंसर आने के बाद बोलना आसान होता है, मैं आपको फिर बोल रहा हूं कि हाँ सर दिख तो रहा है, लेकिन जब मैं डायरेक्ट पूछूंगा और बोलूंगा बताओ तो इस जगह दिक्कत आएगी। तो ये एक दूसरे के क्या है, आइडेंटिकल है। मैंने पहले ही बोल दिया था, या तो ये एक दूसरे के आइडेंटिकल होते या फिर ये क्या होते, एनएंशियोमर्स। ये तो मैंने पहले ही बोल दिया था करने से पहले। लिखें इसको।